दोस्तों जो कल तक 3 साल की सजा हुआ करती थी वो अब मोधी सरकार ने बढ़ा कर 7 साल कर दिया है इस कानून को चेंज कर दिया है जो कल तक 3 साल का सजा हुआ करता था वो अब 7 साल में तबदील कर दिया गया है क्यूं कैसे हुआ है यह सब कुछ आपको बताऊंगी और क्या क्या चीजे चेंजेज हुए हैं कल बहुत ही जिहां कल बहुत ही धडले से तीन कानून पास किये गए हैं और यह तीनों कानून जो है वो आप लोगों को गाट बांध कर अच्छे से याद रख लेना होगा कि इस वज़ा से कितने लोगों को कैसे कैसे सजा हो सकती है और इस सजा में सबसे जादा कौन लोग भुगत सकते हैं या भुगतने वाले हैं इसके बारे में भी आपको विस्तार से बताऊंगी कि किस तरीके से जो है कानून बनाया गया है जो कल तक राजद्रोह का कानून हुआ क करता था जिस पर सुप्रीम कौर्ट ने रोक लगा दिया था वो अब देश द्रोह कानून बन गया है जी हां अब कुछ चेंजेज हो गए है कानून को लेकर और कई सारी चीजे जो है वो भी चेंज कर दी गई है कलमिशाह जो है भरे सदन के अंदर अंग्रेजों का कानून अ बहुत ही विस्तार से अपनी बात रख रहे थे कह रहे थे कि अंग्रेजों का लाया गया कानून है इसको बदलने की जरूरत आनपड़ी है और इसको बदलाब जो है वो अमिशाह की तरफ से कर दिया गया है दरसल दोस्तों धोका धड़ी करने वालों को अब 420 मत अब हत्या की जो दफा लगती थी 302 उसका भी इस्तमाल आप मत कीजिएगा क्योंकि इन सब को बदल दिया गया है भारतिये दंड सहिंता IPC की सारी धाराएं बदलने वाली है इस पर कानून लाया गया है सालों से आपने सिनिमा घरों में देखा होगा संबादों में आम बो आप हत्या के लिए दफा 302 यूज करते थे बच्चा बच्चा को पता है कि हत्या के लिए कौन सी धाराएं लगती है जो मुख्य मुख्य है दोस्तों तो लोग फटाक से बोल देते थे 302 दोका धड़ी के लिए कौन सी धाराएं लगती थी तो लोग फटाक से बोल देते 420, बलातकार के लिए 376, आईपीसी की धारा जो इन अपराधों के लिए कानून में लागू की जाती थी, अब आईपीसी यानि कि भारतिये न्याई सहिंता विधेग 2023 के तहत इन धाराओं को अलग-अलग कोड में बदल दिया गया है, अब आईपीसी धारा 420 यानि कि धोका साल तक बढ़ाया भी जा सकता है, और जुर्माना भी लगाया जा सकता है, इसमें भी चेंजिस हो गए है, अब प्रस्तावित भारतिये न्याई सहिंता बिल में 420 कोई धारा होगा ही नहीं, धोका धड़ी के अपराद के लिए अब धारा 316 का इस्तमाल किया जाएगा, जो बूच कर उस व्यक्ति को ऐसा कुछ भी करने या करने के लिए प्रेरित करता हो, वो नहीं करेगा, या जो कारे या गलती उस व्यक्ति के शरीर, मन, प्रतिष्टा या संपत्ति को छती या नुकसान पहुचाती है, या होने की संभावना है, उसे धोका देना कहा जाता है, तारा 316, 2, 3 और 4 के तहट धोकाधड़ी के लिए सजा, 3 साल से 5 साल या 7 साल तक बढ़ाई जा सकती है, साथ ही जुर्माना भी लगाया जाएगा, इस तरीके से भाजपा सरकार ने इन तमाम कानूनों में बदलाव कर दिया है, और अब मैं आपको बताती हूँ कि ये जो र राजद्रो कानून खत्म नहीं हुआ है, आपको लगा होगा है कि राजद्रो कानून खत्म हो गया, उस वक्त में ठाईयां बाची जा रही थी, हमने भी वो ख़बर दिखाया था, कि सुप्रीम कौर्ट का एतिहासिक फैसला है, सुप्रीम कौर्ट ने राजद्रो कानून कर दिया है लेकिन अब सिर्फ नाम बदल कर देश द्रोह कानून कर दिया गया है सजा पहले से भी जादा कड़ी कर दी गई है पहले तीन साल की सजा थी अब साथ साल की सजा कर दी गई है तो इस तरीके से ये कानून बदल दिया गया है अब आप सोचिए दोस्तों कि इस कानून को पहले लाया गया था और इस कानून से जो है लोगों को कितनी दिक्कते परिशानी हुई थी और कैसे बेगुनाहों को फसाया गया था दोस्तो राजद्रो कानून जो है किस तरीके से 12 साल में 867 केस और 13,000 जो है इस केस को लगा कर आरोपी बनाए गये थे लेकिन कानून को जो है कौर्ट के अंदर जब दलीले हुई जब बाद विवाद हुआ जब पक्ष रखा गया तो इसमें सिर्फ और सिर्फ तेरा लोग ही इस कानून के तहट जो है अपराधी पाए गए थे लेकिन अब इस कानून को भाजपा सरकार की तरफ से नाम बदल दिया ग दोस्तों इस कानून के तहट जादा से जादा जो आकड़े बताते हैं उसमें एक खास समुदाय को ही बंद किया गया है उस खास समुदाय पर ही ये कानून जो ये धारा जो है वो लगी थी अब दोस्तों मैं आपको बता दू कि BBC की एक रपॉर्ट है वो कहती है कि मई 2022 में कानून को सुप्रीम कौट में चुनौती दी गई थी तब अदालत ने कहा था कि सरकारों को इस कानून के तहट कोई कठोर कारवाई नहीं करने चाहिए हाला कि नए कानून के सेक्षन डेर सो के तहट एक नया अपराद जोड़ा गया था इसके तहट भारत से अलग होने यानि कि प्रत्थक वादी भावना रखने या भारत की एकता एवं संप्रवुक्ता को खत्रा पहुचाने का अपराद बताया था लेकिन अब आप सोचिए दोस्तों कि 2022 में सुप्रीम कौट ने इसको इस मामले पर चुनौती दी गई जो याचिका थी उसको सुनवाई करते वे कहा था कि सरकार को ऐसे कठोर जो है कानून को रोक लगाना चाहिए लेकिन फिर से इस कानून का नाम बदल करके इसको और कि दारा का उपियोग किस धरले से और कितनी तेजी से किया जा रहा है और किया जाएगा यह आने वाले वक्त में बहुत अच्छे से आपको पता चलेगा कि किस तरीके से कानून तो ला दिया गया है CRPC की कई धराओं को भी चेंज कर दिया गया है जैसे मैं आपको बता दू 302 को अब चेंज कर दिया गया है यानि कि यहां पर भी नाम बदल दिया गया है 101 धारा कर दिया गया है धारा 420 को 316 कर दिया गया और धारा जो 144 जहां पर 4 से जादा लोग इखटा नहीं हो सकते हैं उसको 187 कर दिया गया है तो इस तरीके से जो है दोस्तों इन तमाम चीज आ रहा था जो धारा अब उसको पूरी तरीके से रटना होगा क्योंकि इन सब चीजों को चेंज कर दिया गया है इन सब में बदलाब कर दिया गया है नाम बदल दिये गया है अब इस नाम बदलने वाली चीजों राजनीती को तो आप जान ही रहे हैं कि पिछले 9 सालों में कानूनों के भी नाम बदन दिये जा रहे हैं दोस्तों इस पूरे रिपॉर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं आपकी क्या प्रति के लिए में कॉमेंट करके जरूर बताईएगा साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले